नया भारत नित नए प्रयोग कर रहा है। इसी कड़ी में बन रहा है नया संसद भवन। दुनिया भर में भारत के लोकतंत्र को सम्मान से देखा जाता है। ऐसे में लोकतंत्र का सबसे बड़ा प्रतीक संसद अब नए रूप रंग में दुनिया के सामने आएगी। इससे भारत की छवि में चार चांद लगेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नए संसद भवन का उद्घाटन करेंगे। आजादी के सात दशक पूरा कर चुका हिंदुस्तान दुनिया को लोकतंत्र के मूल्यों से सिंचित कर रहा है। ऐसे में नया संसद भवन देश के दिनों दिन मजबूत होते लोकतंत्र की गवाही है। ये भारत के लोकतंत्र की गरिमा और गहराई से दुनिया को रूबरू करवाएगी। नया संसद भवन इक्कीसवीं सदी के हिंदुस्तान के विकास में जनभागीदारी की जीती जागती तस्वीर होगी। आजादी के पचहत्तर साल में नए संसद भवन की इमारत भारत के मदर ऑफ डेमोक्रेसी की प्रेरणा होगी। अट्ठाईस मई की तारीख हिंदुस्तान के इतिहास में हमेशा याद रखी जाएगी। देश के इतिहास में ये दिन स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस दिन नए संसद भवन का उद्घाटन करेंगे। लोकतंत्र का नया मंदिर। नए संसद भवन में सुरक्षा और सुविधाओं की भरमार होगी तो स्पेस भी ज्यादा होगा। नया संसद भवन चौसठ हजार पाँच सौ स्क्वायर मीटर में बनाया गया है। ये भवन चार मंजिला है। इसमें एक हजार दो सौ करोड़ रुपए का खर्च आया है। वहीं मौजूदा भवन गोलाकार है, लेकिन नया भवन त्रिकोणाकार है। इस संसद भवन में एक हजार दो सौ चौबीस सांसदों के बैठने की व्यवस्था की गई है। इसमें लोकसभा के आठ सौ अट्ठासी और राज्यसभा के तीन सौ चौरासी सांसद बैठ सकेंगे। नए संसद भवन परिसर में सांसदों के दफ्तर बनाए गए हैं। साथ ही इसमें एक कॉन्स्टिट्यूशन हॉल बनाया गया है, जिसमें संविधान की मूल कॉपी रखी गई है। नए संसद भवन में विजिटर गैलरी भी तैयार की गई है। साथ ही यहाँ लोकतंत्र की विरासत को दिखाने के लिए डिजिटल लाइब्रेरी भी तैयार की गई है। दरअसल नया संसद भवन पुराने संसद भवन से काफी अपग्रेड है। नया संसद भवन आधुनिक सुख सुविधाओं से लैस है। संसद की वर्तमान बिल्डिंग अब धीरे धीरे कमजोर हो रही है और इसकी सुविधाएं भी नाकाफी साबित हो रही है। ऐसे में नए संसद भवन की आवश्यकता पड़ी थी। वर्तमान संसद भवन में क्या? वर्तमान संसद भवन में लोकसभा के पाँच सौ पैंतालीस और राज्यसभा के दो सौ पैंतालीस सांसद बैठ सकते हैं। वर्तमान का हमारा संसद भवन ब्रिटिशों के जमाने में बना था। उन्नीस सौ इक्कीस में शिलान्यास होने के बाद छह साल बाद निर्माण पूरा हुआ। एक सौ चौवालीस स्तंभों पर बने भवन का डिजाइन एडवर्ड लुटियंस ने तैयार किया था। बहुत समय से सांसद मॉडर्न और हाईटेक फैसिलिटी की मांग कर रहे थे। वर्तमान संसद भवन मॉडर्न कम्युनिकेशन के साथ अपग्रेड नहीं हो सकता था। भूकंप रोधी सुरक्षा व्यवस्था के साथ भी इसे अपग्रेड नहीं किया जा सकता था। ऐसे में अपग्रेडेशन से तिरानवे साल पुराने भवन को नुकसान हो सकता था।
यही वजह थी कि देश में नए संसद भवन की आवश्यकता थी। ऐसे में नए संसद भवन का निर्माण कार्य किया गया। वही खास बात यह है कि नए संसद भवन को भविष्य की संभावनाओं को ध्यान में रखकर भी तैयार किया गया है, क्योंकि भविष्य में अगर सांसदों की संख्या बढ़ती है तो उसकी जरूरत नए संसद भवन में पूरी हो सकती है। वहीं नए संसद भवन को वास्तु के अलावा हर लिहाज से सुंदर बनाने की कोशिश की गई है। इस भवन का तिकोना आकार भी वास्तु के हिसाब से तय किया गया है। दरअसल भारत की संस्कृति में त्रिभुज का काफी महत्व है। इसका जिक्र वैदिक संस्कृति में भी मिलता है, जिसे त्रिकोण कहा जाता है। कई तरह के तांत्रिक अनुष्ठानों के दौरान भी त्रिकोण आकृति बनाई जाती है। मान्यता है कि इस आकृति से ही अनुष्ठान पूरा हो जाता है। भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और यहाँ की संसदीय प्रणाली लोकतंत्र का आधार है। ऐसे में संसद भवन की भूमिका बेहद महत्वपूर्ण हो जाती है। नए संसद भवन में न सिर्फ पहले से ज्यादा स्पेस होगा, बल्कि सुरक्षा और सुविधाएं भी आधुनिक होगी। नए संसद भवन के निर्माण में नई तकनीक का इस्तेमाल किया जाएगा, जिससे ये प्राकृतिक आपदाओं और अन्य खतरों को झेल सके।